Hello everyone and welcome to DS Kuruji रोजगार से जुड़ा हमारे वीडियो है और इस वीडियो में बात करेंगे एक भरती की ये भरती निकाली गई है PS PCL के द्वारा इसमें लगबग 1800 पद है 1788 में पद इसमें है और इसमें जो पद है वो LDC के और JE के पद भी है तो इसी के बारे में जानेंगे कि इसका eligibility criteria क्या रहेगा कौन-कौन इस form को fill कर सकता है इसके form filling की last state क्या है कब से form fill होना start होंगे और mode of examination क्या होगा इसका link description में दिया हुआ है आप website को visit करके इसके जानकारी खुद से प्राप्त कर सकते हैं शुरुवात करते हैं इस भरती के बारे में तो यह जो भरती निकाली गई है यह निकाली गई है PS-PCL यह भरती निकाली गई है पंजाब State Power Corporation Limited की द्वारा और इसमें जो भरती निकाली गई है वो दिन था 17.08.2019 का कुलपद है इसमें 1708 में तो इसके बारे में अगर संक्सित त्यानकारी में आपको दू तो यह है पंजाब State Power Corporation Limited ने CRA 293 और 294 और 294 के खिलाफ Lower Division कलर Junior Engineer और अन्य रिक्तियों के भरती के लिए आदि सूचना जारी की है और इसमें जो आदि सूचना है इसकी मातोपूर्ण तिथियां है ओनलाइन आवेदन करने की जो तिथी सुरू होगी वो 20 तारिक से 20 अगस्त 2019 से इसके आवेदन होना स्टार्ट होगे और 9 सितमबर 2019 तक इसका आवेदन होगा अब क्या-क्या पोस्टे हैं इसमें तो इसमें अगर पोस्टों के बात की जाए तो अवर स्रेणी लिपिक जो होगा उसके लिए 1000 पद है जूनियर इंजिनियर के 500 पद है जूनियर इंजिनियर सिविल के 110 पद है राजस्व लिखाकार के 54 इलेक्ट्रीशन ग्रेट सेकिन के 45 और संभागिय अधिक्रसक हिसाब किताब के 26 स्टेनो टाइपिस्ट के 50 आंतरिक लेखा परिक्षक के 9 और लेखा अधिकारी के इसमें 4 पद है और इससे जुड़े महतोपुन लिंक्स में आपर दिये हुए हैं आप खुद से इसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं तो ये थी एक महतोपुन भरती की जानकारी इस वीडियो में इतना ही थैंक्यू सो मच थैंक्स पो वचिंग